जब भी मार्केट से एक कूलर परचेज करने जाते हैं तो आपको मार्केट में डिफरेंट टाइप्स की वैरायटीज़ देखने को मिल जाती है, जिनमें से आपको personal cooler, tower cooler, desert cooler और इवेपोरेटेड कूलर टाइप की वैरायटीज़ देखने को मिलती है। तो आज मैं आपको इस वीडियो में ऐसे टॉप थ्री डेजर्ट कूलर के बारे में बताऊंगा जो आपके लिए काफ़ी उपयुक्त होंगे, आपके लिए वैल्यू फॉर मनी बैक होने वाले हैं। पर उससे पहले अगर आप एक कूलर परचेज कर रहे हैं, मैं आपको पांच ऐसे की पॉइंट्स बताने वाला हूं जिनके बारे में आपको जानना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर आप ये पांच की पॉइंट्स के हिसाब से कूलर ख़रीदते हैं तो डेफिनेटली आप एक अच्छा कूलर ख़रीद सकते हैं। पर अगर आप कूलर के बारे में सब कुछ जानते हैं तो मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में पूरा टाइम स्लैब दिया है, तो आप वहां से जाकर अपने कूलर को सिलेक्ट कर सकते हैं और जो मैंने टॉप थ्री कूलर्स बताए हैं उनको भी देख सकते हैं। कोई भी कूलर परचेज करने से पहले सबसे ज़्यादा मैटर करता है ब्रांड। तो अगर आप किसी अच्छे ब्रांड का कूलर परचेज कर रहे हैं तो आपके लिए ये एक बेस्ट कूलर साबित होने वाला है। इसमें आपको टाटा, हैवल्स, बजाज, क्रम्पटन और सिम्फनी जैसे टॉप ब्रांड्स के कूलर देखने को मिल जाएंगे। इसके बाद बात करते हैं Tecnology की। दोस्तों, किसी भी इक्विपमेंट में सबसे ज़्यादा मैटर करती है Tecnology. अगर आपके कूलर की Tecnology बेस्ट है तो आपका वो कूलर हमेशा एक अच्छी परफॉर्मेंस देगा और आपके लिए ये एक वैल्यू फॉर मनी पैकेज होने वाला है। Tecnology में आपको कूलर में मोस्टली दो Tecnology देखने को मिलती हैं। पहली होती है फैन Tecnology और दूसरी होती है ब्लोवर Tecnology. अगर आपका कूलर ब्लोवर Tecnology का है तो ये आपको कम एयर थ्रो देगा, जिससे आपका कम एरिया कवर होने वाला है। पर अगर आप एक बड़े साइज का कूलर ले रहे हैं तो आप ये ज़रूर ध्यान रखें कि उसमें जो Tecnology दी गई हो वो फ़ैन Tecnology हो। फ़ैन Tecnology के कुछ डिफरेंट फ़ायदे होते हैं, जैसे कि आपको इसका एयर थ्रो रेट बहुत अच्छा मिलने वाला है, ये आपका करीब 20 से 25 फीट एरिया आसानी से कवर कर लेता है। मगर आपका ब्लोवर Tecnology सिर्फ आपको कूलिंग दे सकता है, इससे आपको एयर थ्रो तेज़ नहीं मिलने वाला है। इसके बाद जो नेक्स्ट पॉइंट आता है वो है हमारा कूलिंग पैड्स। मार्केट में आपको दो टाइप्स के कूलिंग पैड देखने को मिल जाएंगे। पहला है हनी कॉम्ब पैड और दूसरा है वुडबुल पैड्स। वुडबुल पैड्स हमारी ट्रेडिशनल Tecnology है, पर आपको जो लेटेस्ट Tecnology देखने को मिलेगी वो है आपकी हनी कॉम्ब पैड। पर कई लोगों को ये मिथ होता है कि आपका हनी कॉम्ब पैड ज़्यादा अच्छी कूलिंग देता है कंपेयर टू आपके वुडबुल पैड्स। अगर आप कूलर में वुडबुल भी भरते हैं, आपको वुडबुल की मोटाई कम से कम एक से डेढ़ सेंटीमीटर जरूर रखनी चाहिए, क्योंकि अगर वुडबुल इससे पतला होता है तो आपको कम कूल एयर मिल पाती है। वहीं हनी कॉम्ब पैड में आपको ये ज़रूर देखना है कि आपके हनी कॉम्ब पैड की मोटाई करीब डेढ़ से दो इंच की ज़रूर हो, तब आपको एक अच्छी और कूल एयर मिल जाएगी। कूलर खरीदने के लिए हमारा नेक्स्ट पॉइंट आता है टैंक कैपेसिटी। अगर आपके कूलर की टैंक कैपेसिटी अच्छी है तो आपको उसमें बार-बार पानी रिफिल नहीं करना पड़ता है। तो आप एक चीज़ ज़रूर ध्यान रखिएगा कि अगर आप कोई भी डेजर्ट कूलर परचेज करने जा रहे हैं तो आपको कम से कम उसमें 50 लीटर का टैंक ज़रूर मिलना चाहिए, क्योंकि आपका Desert Cooler ज़्यादा पानी यूज करता है, जिससे आपको उसे बार-बार रिफिल करना नहीं पड़ेगा। दोस्तों अगला पॉइंट आता है पावर कंजप्शन। पावर कंजप्शन एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है, क्योंकि कूलर खरीदने में आप सिर्फ एक बार इन्वेस्ट करते हैं, पर जब आप इसे रेगुलर यूज करते हैं तो ये आपके बिजली को बिल को बहुत अधिक बढ़ा देता है। अगर इसके साथ आपके यहाँ लाइट की सप्लाई नहीं आ रही है तो आप इसे इन्वर्टर पर चला पाएंगे या नहीं, ये भी मैटर करता है। तो मैं आपको बता दूं कि अगर आप एक Desert Cooler बिग साइज का ले रहे हैं तो उसमें आपको ज़्यादा से ज़्यादा 130 वाट से लेकर 200 वाट तक का ही कूलर परचेज करना चाहिए, क्योंकि ये कूलर आपके सिंगल बैटरी पर भी आसानी से ऑपरेट हो जाएगा और आपको ज़्यादा टाइम तक हवा दे पाएगा। लोगों का ये क्वेश्चन भी आता है कि उनका कूलर कूल एयर नहीं दे रहा है, तो उसके लिए मैं आपको एक सजेशन देना चाहूँगा। अगर आपका कूलर प्रॉपर कूल एयर नहीं दे रहा है तो आप सबसे पहले अपने रूम का वेंटिलेशन जरूर चेक करिएगा कि अगर रूम में प्रॉपर वेंटिलेशन नहीं होगा तो आप किसी भी कंपनी का कूलर यूज कर लेंगे तो आपको उससे प्रॉपर कूल एयर नहीं मिल पाएगी। तो दोस्तों ये कुछ की पॉइंट्स थे एक कूलर परचेज करने के लिए। अब बात करते हैं अपने टॉप थ्री कूलर्स के बारे में, जिनके बारे में पूरा डिटेल के साथ बताऊंगा और इनके डिसएडवांटेज और ड्रॉबैक भी मैं आपको बताने वाला हूं, क्योंकि कोई भी ब्रांड अपने में परफेक्ट नहीं होता है। आप अपने हिसाब से इन्हें सिलेक्ट कर सकते हैं। इस लिस्ट में जो हमारा पहला कूलर है वो आता है हैवल्स कंपनी का। ये हैवल्स का कूल एयर वुड वुल होता है। ये कूलर आपको इक्यावन लीटर की टैंक कैपेसिटी के साथ मिल जाएगा। कंपनी ने जब इस कूलर को लॉन्च किया था तब इसमें कंपनी वुड वुल पैड्स देती थी, पर रिसेंटली जो नया मॉडल कंपनी ने लॉन्च किया है उसमें आपको हनी कॉम पैड देखने को मिल जाएगा। इसके पावर कंजप्शन की बात की जाए तो ये कूलर हमारा 220 वाट पर ऑपरेट होता है। मतलब अगर आपके पास एक सिंगल बैटरी का भी इन्वर्टर है तब भी आप इसे आसानी से पाँच से छः घंटे चला सकते हैं। दोस्तों इसमें पीपी और ईबीएस मटेरियल का यूज किया गया है, जिससे इसकी ड्यूरेबिलिटी काफ़ी अधिक बढ़ जाती है। मैं अब आपको इसके कुछ की फीचर्स के बारे में बता देता हूँ। इस कूलर के मुझे तीन पॉइंट्स बहुत अच्छे लगे, जिनको आप इनका एडवांटेज भी बोल सकते हैं। आपको इस कूलर में कॉपर मोटर मिल जाती है। कंपनी ने स्टार्टिंग में इस कूलर में एल्यूमिनियम मोटर भर के दी थी, बट अभी जो बाइंडिंग आ रही है वो हमारी कॉपर मोटर के साथ आ रही है। इसकी ड्यूरेबिलिटी काफ़ी अच्छी है क्योंकि इसमें एबीएस प्लास्टिक का यूज किया गया है, जिससे आपको ये लॉन्ग लाइफ मिलने वाला है। जो थर्ड इसका एडवांटेज है वो है इसकी बेस्ट कूलिंग। ये कूलर अपने सेगमेंट में काफ़ी अच्छी एवं कूल एयर देता है। इस कूलर की नॉइज भी काफ़ी कम मिलती है, तो अगर आप इस कूलर को परचेज करेंगे तो आपको इससे किसी भी प्रकार का डिस्कम्फर्ट नहीं होने वाला है। बात करते हैं इस कूलर के डिसएडवांटेज के बारे में। दोस्तों ये एक लेटेस्ट Tecnology का कूलर है। कंपनी ने इसमें एक लेटेस्ट Tecnology को ऐड नहीं किया है, वो है हमारा आइस चैम्बर, क्योंकि लेटेस्ट Tecnology के सभी कूलर्स में आपको एक सेपरेट आइस चैम्बर देखने को मिल जाता है, जिससे आप अपने कूलर की कूलिंग को और ज़्यादा इन्हेंस कर सकते हैं। कूलर का जो सेकेंड ड्रॉबैक है वो है इसका टैंक का छोटा होना। दोस्तों इसका टैंक इक्यावन लीटर का है, तो अगर आप इसे फुल नाइट चलाते हैं तो ये कूलर आपका चार से पाँच घंटे में ही टैंक को ख़त्म कर देता है, जिससे आपको इसे बार बार रिफिल करना पड़ता है। ये हो गया कूलर के स्पेसिफिकेशन की बात, उसके एडवांटेज और डिसएडवांटेज की बात।
अब करते हैं सबसे इंपॉर्टेंट बात कि ये कूलर आपको कितने का पड़ने वाला है। अगर इसके प्राइस की बात की जाए तो ये कूलर आपको अमेजॉन कार्ड पे लगभग दस हज़ार तीन सौ नब्बे रुपये का मिल जाएगा। अब बात करते हैं अपने अगले कूलर की। कूलर आता है हमारा सिम्फनी से। ये है हमारा सिम्फनी का Sumo 75 litre power desert air cooler. अगर इसकी टैंक कैपेसिटी की बात की जाए तो ये आपको 75 लीटर की टैंक कैपेसिटी के साथ मिल जाएगा। इसके साथ आपको इसमें थ्री साइड हनी कॉम्पैक्ट भी देखने को मिल जाता है, जिससे ये काफ़ी अच्छी और कूल एयर दे देता है। मुझे इसकी एक चीज़ पर्सनली काफ़ी अच्छी लगी, वो है इसका लो पावर कंजप्शन। अगर इसकी पावर मोटर की बात की जाए तो ये करीब एक सौ पचासी वाट पर मोटर ऑपरेट होती है और ये आपका काफ़ी बड़ा कूलिंग एरिया कवर करती है। इसका कूलिंग एरिया करीब सैंतीस से अड़तीस स्क्वायर मीटर है। तो अगर आपका एक काफ़ी बड़ा हॉल है तब भी आपके लिए ये कूलर एक सही चॉइस होने वाला है। अब बात करते हैं इस कूलर की विशेषताओं के बारे में। दोस्तों, इस कूलर की तीन प्रमुख विशेषताएं हैं। पहली है इसकी बिल्ड क्वालिटी, क्योंकि आप जानते हैं ये सिम्फनी ब्रांड का है और सिम्फनी अपने ब्रांड क्वालिटी के बारे में काफ़ी ज़्यादा फेमस है। उसके साथ जो सेकेंड नंबर आता है वो आता है एयर थ्रो। इस कूलर का एयर थ्रो भी काफ़ी अच्छा देखने को मिलता है, इससे ये काफ़ी बड़ा एरिया कवर कर लेता है। थर्ड एडवांटेज है इसकी cooling properties. Three side honey compact होने के कारण ये कूलर आपको बहुत अच्छी और बहुत ठंडी हवा देता है। अब बात करते हैं इसके डिसएडवांटेज के बारे में। दोस्तों, इस कूलर के दो मेन डिसएडवांटेज हैं। पहला, अगर आपका रूम का साइज छोटा है आप इस कूलर को मत परचेज करिएगा, क्योंकि ये कूलर बड़े एरिया को कूल करने के लिए है, आपके छोटे रूम के लिए काफ़ी बड़े साइज का हो जाएगा। कि नॉइज़ कुछ ज़्यादा देखने को मिलती है, तो अगर आप इसको रूम में रखकर चलाते हैं तो इससे आपको थोड़ा सा डिस्कम्फर्ट हो सकता है। पर दोस्तों ओवरऑल अगर बात की जाए तो कूलर काफ़ी अच्छा है। इसका जो मेन ड्रॉबैक है वो है इसकी नॉइज़। के प्राइस की बात की जाए तो दोस्तों ये कूलर आपको तेरह हज़ार तीन सौ निन्यानवे रुपये में मिलेगा और ये आपको ऑनलाइन फ्लिपकार्ट व अमेजोन पे अवेलेबल हो जाएगा। तो दोस्तों अगर आप इसे परचेज़ करना चाहते हैं तो मैं इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप वहां से जाकर इस कूलर को परचेज कर सकते हैं। तो हमारी इस लिस्ट का तीसरा कूलर है दोस्तों, वो कूलर बेस्ट इन सेगमेंट है और वो कूलर आता है हमारा टाटा कंपनी से। ये है Tata Voltas Mega seventy litre air cooler. दोस्तों इसकी टैंक कैपेसिटी आपको सत्तर लीटर की मिल जाती है और अगर इसके पावर कंजप्शन की बात की जाए, ये अपने सेगमेंट में सबसे कम पावर कंज्यूम करता है। ये आपका एक सौ पचास वाट पे ऑपरेट हो जाता है। इसमें आपको हनी कॉम्पैक्ट देखने को मिल जाता है कि एयर थ्रो क्वालिटी काफ़ी अच्छी देखने को मिलती है। और दोस्तों ये अपने सेगमेंट का काफ़ी एडवांस कूलर है, तो आपके लिए ये कूलर एक परफेक्ट चॉइस हो सकती है। अब बात करते हैं इस कूलर के एडवांटेज के बारे में। दोस्तों ये कूलर देखने में काफ़ी अच्छा है, तो मतलब ये आपको एक बेस्ट डिज़ाइन का कूलर मिलने वाला है। इसके साथ आपको इसमें एक स्टैंड भी देखने को मिल जाता है, जिससे आप इसको कहीं भी रख सकते हैं। यूज आप आउटडोर भी कर सकते हैं, जिससे ये काफ़ी अच्छी और तेज़ हवा दे पाएगा। इस कूलर की मुझे जो सबसे अच्छी चीज़ लगी वो लगी इसकी लो नॉइज़। दोस्तों ये कूलर बहुत कम नॉइज़ करता है। तो दोस्तों ये हो गए इस कूलर के कुछ फीचर्स।
अब बात करते हैं इस कूलर के प्राइस के बारे में, क्योंकि कूलर का प्राइस ही कूलर की क्वालिटी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। ये कूलर आपको तेरह हज़ार सात सौ रुपये का ऑनलाइन पोर्टल पर मिल जाएगा। ये आपको अमेजॉन एवं फ्लिपकार्ट दोनों पे अवेलेबल मिलने वाला है। आप अगर इस कूलर को परचेज करना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर लिंक पर क्लिक करके इस कूलर को परचेज कर सकते हैं। दोस्तों ये थी टॉप थ्री की लिस्ट डेजर्ट Air Cooler की। अगर आप लोग किसी भी कूलर को परचेज करना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में जाके परचेज कर सकते हैं। इसी के साथ मैं इस वीडियो को करता हूं समाप्त। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो दोस्तों वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।